नमस्कार फ्रेंद्स फैमिली जायका में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं रबास जिसको की लोब या रोंगी या ब्लैक आइट बीन्स भी कहा जा सकता है इसको हमने अच्छी तरह से वाश करके ओवरनाइट सोप करके रखा हुआ था साथ ही हमने यहाँ पर एक पैन में दो टेबल स्पून के करीब तेल गरम कर लिया है तेल अलरड़ी हमारा गरम हो चुका है तो अब हम यहाँ पर अपने कुछ खड़े मसाले डालना स्टार्ट करेंगे एक हमने यहाँ पर तेज पत्ता लिया हुआ है वो डाल रहे हैं एक दालचीनी का टुकड़ा डाल रहे हैं एक बड़ी लाइची ली हुई है जिसको हमने हलका सा तोड़ लिया था और कुछ लॉंग और काली मेच्छ हमने यहाँ पर ली हुई है यह हम इसमें डाल देंगे जैसे ही इन में से थोड़ी सी खुश्बू आने लगेगी तो हम इसमें एक टी स्पून के करीब जीरा डालेंगे तेल हमारा गरम था तो हमारे स्पाइस और जीरा ग्रैक होने लगे हैं अब हम इसमें डालेंगे बहुत फाइनली चॉप किया हुआ प्यास अब इस प्यास को हमें इसमें तप तप जोनना है जब तक कि ये ब्राउन तलर ना ले लिए तो देखिए प्यास हमारे हलके हलके ब्राउन हो चुके हैं अब इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे दो चम्मच की करीब अद्रत रसन का पेस्ट अच्छी तरह से लिक्स करेंगे इसको इसी टाइम पर हम अपने कुछ तुस्टे मसाले भी इसमें आज करेंगे आदर चम्मच या हमने हल्ली पाउडर लिया हुआ है वो डालेंगे आदर चम्मच के करीब भुए जीरे का पाउडर लिया हुआ है वो डाल देंगे और धाई चम्मच के करीब हमने यहाँ पर धनिया पाउडर लिया हुआ है वो डाल देंगे अब इन सारी चीजा को हमें अच्छी तरह से दिक्स करना है यह सारी कुपिंग जो हमें करनी है यह हमें लो तू मीडियम प्लेंपे करनी है मसाले हमारे अच्छी तरह से बिक्स हो गए है अब इस तेज पर हम इसमें डाल देंगे जो हमने फ्रेश टमाटर का पेस्ट बना के रखा हुआ है साथी में हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक्याट करेंगे अब इस सारे मसाले को हमें धब कर तब तक पकाना है जब तक कि यह अच्छी तरह से तेल न छोड़ें देखिए हमारे मसाले को पक्ते हुए लगता पांच मिनत हो गए हैं अब हम इसमें एक चम्मच के करी लाल मिश टाल रहे हैं लाल मिर्च, हरी मिर्च आप हमेशा अपने टेस्ट के अपॉर्डिंग डाले जितना भी तीका आप खाते हैं अभी यह हुआ नहीं है मसाला कि इसमें तेल नहीं छोड़ा है हम इसे धब के और पका लेंगे बीच बीच में इसे आपको चेक करते रहना है कि यह मसाला चिपके ना उसके लिए अगर आपको लगे कि यह बॉफर ड्राइं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिला सकते हैं कि आप देख सकते हैं इसे पाफी कारब इसमें इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉडिंग नमक क्यूंकि उपर जो हमने नमक डाला था वो सिर्फ मसाले के अकॉडिंग था कुछ हमने यहां पर धन्या पती लिए है वो इसमें डाल देंगे थोड़ी हम गानिश के लिए छोड़ेंगे अब इस मसाले को हमें इस प्रेशर कुकर में काच्वा करना है इन सारी चीजों को मिक्स करेंगे अच्छी तरह से पानी हमने इसमें अल्रेडी डाल रखा है काफी अब हम इस प्रेशर कुकर को बंद करके गैस पे चड़ा देंगे लगब 5 सीची तक हम इसे पपाएंगे जब तक हमारे नमास में बढ़ जातेंगे तो स्टीम हमारे कुक प्रेशर की खतम हो चुकी है अब हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका और रवास बहुत अच्छी तरह से गल भी चुके हैं हम इसको थोड़ा सा प्रेस करके चेक कर लेते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से गल चुके हैं तो आये अब हम इसे प्लेट करते हैं तो देखिए फ्रेंस हमारे बहुत ही टेस्टी से रवास बिल्कुल तयार है इसे हमने सिर्फ धनिया पती से गार्निश किया है आप चाहें तो इसमें एक एक्स्ट्रा तड़का भी लगा सक करते हैं देशी गी में मिर्च डालके अगर आप जादा स्पाइसी खाते हैं तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटिस्ट झाल